Hello everyone, welcome करता हूं मैं अपने YouTube channel judicial adda पे। आज के इस वीडियो में उन लोगों के लिए है जो haryanajudiciary का एग्जाम देने जा रहे हैं 13 नवंबर को, उनको मैं ऑल the best कहना चाहूँगा। और अगर आप haryanajudiciary का एग्जाम देने जा रहे हैं तो आपके सिलेबस में customary law भी होगा, आपको पता होगा। आज के इस वीडियो लेक्चर में customary law को हम लोग समझेंगे और उस, उस पे जितने MCQs बन सकते हैं उसको भी हम लोग समझेंगे। बहुत ही छोटी वीडियो है ये, 5 मिनट की वीडियो है, 5 मिनट में आपका customary law कंप्लीट हो जाएगा। तो आइए चलते हैं वन बाय वन करके MCQs डिस्कस करते हैं। एंड, uh, इसके साथ साथ MCQs के साथ साथ आपको कॉन्सेप्ट भी बताए जाएंगे customary law के, जितना हमसे हो पाएगा आपको, uh, बेसिक क्लियर कर दिया जाएगा। The first question is which section of Hindu Law Marriage Act 1955 defines custom and usages? तो आपको पता है कि 3A है, सेक्शन 3A है, इसका आंसर है डी। आपको मैं बता दूं कि customary law उसे कहते हैं जो एक्चुअली में कस्टम से होता हुआ आ रहा है। यानी कि देखिए दो लॉ होते हैं, एक तो होता है कि ऐसा लॉ, ऐसा कानून जो हमारे पार्लियामेंट ने पास किया है, एंड ऐसा एक ऐसा लॉ होता है, एक ऐसा कस्टम रीति रिवाज हो जाता है जो लोग, लोग उसको बहुत ही साल से प्रैक्टिस कर रहे थे और बहुत ही एंशिएंट टाइम से प्रैक्टिस कर रहे थे, कंसिस्टेंसी में प्रैक्टिस कर रहे थे, यानी कि कंटिन्यूसली उसको प्रैक्टिस कर रहे थे, और वही चीजें आगे चल के लॉ, लॉ ने रिकॉग्नाइज कर दिया, वो customary law हो गया एक तरीके से, है ना। That is called customary law. एक होता है कि, अ, ऐसा लॉ होता है जो पार्लियामेंट ने पास किया, यानी कि ऐसा नहीं है कि कोई with the passes of time अगर पार्लियामेंट को लगता है, सरकार को लगता है कि भाई ये लॉ आना चाहिए, ये लूपहोल्स है, तो सरकार जो है उस चीज को बना देती है, इररिस्पेक्ट ऑफ कि वो चीजें पहले से चल रही थी या नहीं चल रही थी, कंटिन्यूसली प्रैक्टिस हो रही थी या नहीं हो रही थी, वो बहुत एंशिएंट है क्या, ऐसा कुछ नहीं है। With the passes of time, with the requirement of the society को देख के गवर्नमेंट लॉ बना देती है। लेकिन कई बार ऐसे भी चीजें होती हैं कि एक प्रैक्टिस चलती हुई चली आ रही है किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी में, किसी पर्टिकुलर सोसाइटी में, वो प्रैक्टिस ही आगे चल के लॉ बन जाती है, उसको हम customary law बोल देते हैं। बस बेसिक सिंपल सा यही है। और आप एक बात का ध्यान रखिएगा कि कस्टम जो दो तरह के होते हैं, एक Legal Custom होता है, एक Conventional Custom होता है। Legal Custom आप ये कह सकते हैं कि भाई ये अपने आप में कह सकते हैं कि ऑपरेटिव पर से होता है, यानी कि आप ये कह सकते हैं बाइंडिंग रूल ऑफ लॉ होता है Legal Custom जो होते हैं। और कन्वेंशनल जो होते हैं ये, अ, इसको लीगल अथॉरिटी एब्सोल्युटली नहीं मिला होता है। आप ये कह सकते हैं कि Legal Custom ऐसा कस्टम होता है जिसको लीगल अथॉरिटी एब्सोल्यूट नहीं होता है जिसका, और अपने आप में कोई फोर्स ऑफ लॉ ये पजेस नहीं करती है, ये अपने आप में ऑटोमेटिकली एप्लीकेबल नहीं होता। ये डिपेंड करता है कि, अ, ये कंडीशनल होता है किसी एक्सेप्टेंस पे, जो एग्रीमेंट होते हैं पार्टीज के बीच में, उसके बीच जो है सोसाइटी और पार्टीज के बीच जो एग्रीमेंट पे डिपेंड होता है, उसको हम Conventional law कहते हैं। लेकिन जो लीगल लॉ होता है वो, अ, एग्रीमेंट की जरूरत नहीं पड़ती है, उसको मीडियम ऑफ एग्रीमेंट की जरूरत नहीं पड़ती है Legal Custom में। तो ये कुछ बातें हैं आपको टाइम टू टाइम आपको बताई जाएगी एमसीक्यूज के साथ। Essential of a valid custom is are, क्या होता है इसेंशियल? मैंने आपको बताया कि इसेंशियल की अगर हम बात करें तो customary law के कई सारे इसेंशियल्स होते हैं जो मैं आपको यहीं पे बता देता हूं। पहला तो ये एंशिएंट होना चाहिए और इमीडिएट नाउ, मतलब बहुत ही पुराने जमाने से चलती हुई चीजें आ रही हैं, उसी को हम customary law बोल सकते हैं, है ना। और दूसरा है कि ये प्रैक्टिस कंटिन्यूसली में प्रैक्टिस की जा रही हो, <coughs> है ना। और तीसरी बात यह है कि ये सर्टेन और यूनिफॉर्म होना चाहिए, यानी कि अगर एक कस्टम्स के अगर हम बात करें तो भाई हिंदू रीति रिवाज में सात फेरे लिए जाते हैं, तो ये सर्टेन और यूनिफॉर्म है, सात फेरे ही लिए जाते हैं और ये बहुत प्राचीन काल से चलती चली आ रही है, एंशिएंट टाइम से चलती चली आ रही है। आप इसको customary law कह देते हैं, हिंदू के अकॉर्डिंग customary law. वैसे भी हिंदू लॉ जब आप पढ़ेंगे, हिंदू लॉ में बहुत सारी बातें customary law से ही ली गई हैं। ती-, तीसरा, चौथा आप कह सकते हैं कि रीजनेबल होना चाहिए और रूल्स ऑफ इक्विटी के अकॉर्डिंग होना चाहिए, जस्टिस एंड गुड कंसाइंस के अकॉर्डिंग होना चाहिए, और कहीं ना कहीं कस्टम जो है किसी लीगल इफिकेसी को इम्पैक्ट ना करे, ऑब्वियस होना चाहिए, सीरियसली रिपग्नेंट होना चाहिए, राइट और रीजन उस पर एप्लीकेबल होना चाहिए। तो ये सारी की सारी बातें जो है इसमें एप्लीकेबल है। तो ये आप ये कह सकते हैं कि जो इसका आंसर है वो ऑल ऑफ द अबव है। Custom whose authority is conditional on its acceptance and incorporation is agree-, incorporation in agreement between the parties is known as, इसको Conventional Custom कहते हैं। मैंने अभी आपको बताया कि कस्टम दो तरह के हो सकते हैं, आप दो तरह के कैटेगराइज कर सकते हैं, एक Legal Custom, एक Conventional Custom। Con-, Conventional Custom किसे कहते हैं? जिसकी अथॉरिटी कंडीशनल होती है, इसके acceptance and incorporation in agreement between parties, ठीक है। Custom whose legal authority is absolute is known as legal custom. वो कस्टम जिसकी लीगल अथॉरिटी एब्सोल्यूट होती है उसको Legal Custom कह, कह देते हैं। तो ए वाला आंसर करेक्ट है। Custom is a source of law and it itself is not law, ये किसने कहा था? ये कहा था ऑस्टिन ने। इसका आंसर फाइव का ऑस्टिन ही है, ठीक है। ऑस्टिन ने कहा था कि custom is source of law, custom जो है लॉ का सोर्स होता है लेकिन अपने आप में ये लॉ नहीं होता है, ठीक है। Six question, who among the following holds the view that custom is per se law? ये किसका व्यू था? ये सेविग्नी, सेविग्नी का व्यू था। ये भी क्वेश्चन में आ सकते हैं आपके। Custom is to society and what law is to the state. एक बात ये भी ख्याल रखिए, कस्टम जो होता है एक पर्टिकुलर सोसाइटी, पर्टिकुलर कम्युनिटी के लिए होता है, लेकिन जो लॉ होता है वो पूरे स्टेट के लिए होता है। यानी कि कोई लॉ है तो या तो पूरे राज्य में एप्लीकेबल होगा या तो पूरे भारत में एप्लीकेबल होगा, लेकिन जो कस्टम होता है एक पर्टिकुलर एरिया के लिए होता है, पर्टिकुलर रीजन के लिए होता है, पर्टिकुलर ग्रुप या कम्युनिटी के लिए ही बनाए जाते हैं कस्टम। अब कोई कस्टम है कि भाई शादी होगी तो जो है जो लड़की का साला होगा वो अपने बहनोई को यानी कि अपने बहन के होने वाले पति को उठा के लेके जाएगा, मंडप पे बैठाएगा, इस तरीके का अगर कस्टम है तो पर्टिकुलर रीजन में हो सकता है, वो पूरे भारत पे तो नहीं होगा। अलग-अलग चेन्नई में कुछ और चीजें होंगी। भाई मरने पे जो है राम राम सत्य कहा जाता है, लोग लेके चलते हैं। अभी हर जगह थोड़ी कहा जाता है। चेन्नई में आप जाएंगे तो जब साठ साल से ऊपर के लोग मर जाते हैं तो लोग बैंड बाजा लेके हंसते हंसते हैं और खुशी मनाते हुए उनको विदा करते हैं, उसको, उनको जलाया जाता है उनकी बॉडी को। तो अलग अलग कस्टम होते हैं। कस्टम जो है पूरे ऑल ओवर इंडिया या पूरे स्टेट पे नहीं लागू हो सकता। कस्टम एक पर्टिकुलर सोसाइटी के लिए होता है, पर्टिकुलर रीजन के लिए होता है। तो ये आप ध्यान रखिए, ऐसा कहा गया था, सी सलमन ने, ने कहा था। तो ये भी आप याद रखिए किसने कहा था, ये भी क्वेश्चन आ सकते हैं। Which school of jurisprudence holds the view that custom becomes law after its recognition by the court on its incorporation in the statute? ये देखिए स्कूल की अगर हम बात करें तो आप कह सकते हैं कि कस्टम, आप ये कह सकते हैं कि दो टाइप के स्कूल होते हैं। आप एनालिटिकल स्कूल बोल सकते हैं और हिस्टोरिकल स्कूल बोल सकते हैं। एनालिटिकल स्कूल वाले क्या कहते हैं मैं आपको बताता हूं। यहाँ पे ये कहते हैं <coughs> अगर सॉवरेन ने एनालिटिकल स्कूल के थॉट प्रोसेस क्या है customary law को लेके, ये एनालिटिकल स्कूल वाले ये कहते हैं कि अगर सॉवरेन ने किसी लॉ को रिकॉग्नाइज कर दिया, किसी कस्टम को रिकॉग्नाइज कर दिया तो वो लॉ हो जाता है। दूसरे शब्दों में आप कह ले कि custom is not law until it has received the judicial recognition, यानी कि किसी जुडिशियल रिकॉग्निशन उसको मिल गया है किसी कस्टम को, कोर्ट ने कह दिया ये कस्टम को भाई, तो वो मान्यता प्राप्त हो जाता है, फिर वो लॉ बन जाता है। ये एनालिटिकल स्कूल वाले कहते हैं। तो और, और ऐसे कस्टम कुछ लॉ में इनकॉर्पोरेट भी कर दिए गए। जैसे आप अगर हिंदू लॉ उठाओगे तो हिंदू लॉ में थ्री बी वाला देखोगे, वहां पे कस्टम यूसेज की बात की गई है। हिंदू लॉ में भी कई कई सारी चीजें कस्टम से ही आई गई। अब तो क्या हुआ, कस्टम जो हिंदू लॉ में चल रहे थे उसी को इन्होंने इनकॉर्पोरेट कर दिया लॉ में, तो अब इसको ये लॉ हो गया, ऐसा कस्टम लॉ बन जाता है। ये एनालिटिकल स्कूल वाले कहते हैं, है ना। लेकिन हिस्टोरिकल स्कूल ऑफ थॉट्स क्या कहता है, हिस्टोरिकल स्कूल ऑफ थॉट ये कहता है भैया ऐसा जरूरत नहीं है, किसी कस्टम को जो एंशिएंट टाइम से चलते हुए चला आ रहा है, जो सर्टेन है, जो कंसिस्टेंसी में चलते हुए चला आ रहा है, उसको किसी जुडिशियल रिकॉग्निशन की जरूरत नहीं है, वो अपने आप में चीजें हैं, ठीक है, वैलिडिटी है उसकी। तो ये जो कस्टम होता है, custom is law independent of any declaration or recognition by the state. State के रिकॉग्निशन और डिक्लेरेशन से परे है वो, यानी कि स्टेट उसको रिकॉग्नाइज करे या डिक्लेयर करे या ना करे, अपने आप में वो लागू होता रहेगा कस्टम। ये historical law of school of thought वाले कहते हैं। तो सविग्निटी इसमें भी आते हैं। सविग्निटी जिन्होंने एक इससे पहले आपने क्वेश्चन देखा होगा, उन्होंने कुछ बोला था। सविग्नी ने भी कहा है कि custom is based on the opinion of people, ये लोगों के विचारों पे बेस्ड होता है, आधार होता है और नेशनल कैरेक्टर पे बेस्ड होता है, इसीलिए they embody those principle of justice which society recognises. तो इसलिए इस पे वो प्रिंसिपल लागू होगा कस्टमरी पे जो लोग, लोग रिकॉग्नाइज करते हैं, इसको किसी स्टेट की रिकॉग्निशन की जरूरत नहीं होती, अपने आप में लागू होता जाता है। ये हिस्टोरिकल स्कूल ऑफ थॉट वाले कहते हैं। तो बहरहाल यहाँ पे कह रहे हैं which school of jurisprudence holds the view that custom becomes law after its recognition by the court, यानी कि कोर्ट के रिकॉग्निशन के बाद ही जो है वो कस्टम लॉ बन पाएगा। ये कौन लोग कहते हैं, एनालिटिकल स्कूल ऑफ थॉट कहते हैं। Next question, which school of jurisprudence hold the view that custom is law independent of any declaration or recognition by state? ये हिस्टोरिकल स्कूल ऑफ वाले कहते हैं, मैंने आपको बता दिया।
And the last question of this video is, यह है a previous instance or case which is or may be taken as an example of rule for subsequent cases by which some similar act or circumstances may be supported or justified is known as, इसको आप कहते हैं प्रेसिडेंट, इसको हम प्रेसिडेंट कहते हैं। डन। <coughs> तो आज हमने customary law में क्या-क्या सीख लिया। एक तो हमने सीखा कि क्ला-, कस्टम का क्लासिफिकेशन हमने सीख लिया, हमने आपको बताया Legal Custom और Conventional Custom। उसके बाद हमने बताया स्कूल थॉट कैसे होते हैं। आप ये कह सकते हो एनालिटिकल व्यू होते हैं, एनालिटिकल स्कूल ऑफ थॉट होते हैं और हिस्टोरिकल स्कूल ऑफ थॉट होते हैं। एसेंशियल ऑफ कस्टम के आपने हमने पढ़ लिया कि ये एंशिएंट होना चाहिए, प्रैक्टिस्ड होना चाहिए, कंटिन्यूसली प्रैक्टिस्ड होना चाहिए, सर्टेन और यूनिफॉर्म होना चाहिए, रीजनेबल होना चाहिए। Custom must not come into conflict with the other established custom. कोई कस्टम अगर ऐसा है जो पहले ही चलते हुए कस्टम को वो कॉन्ट्रडिक्ट कर रहा है तो ऐसा नहीं होना चाहिए। क-, कस्टम हमेशा, अ, सिंक्रोनाइज वे में होना चाहिए, यानी कि किसी पहले वाले कस्टम को वो इम्पैक्ट ना कर रहा हो, कॉन्फ्लिक्ट ना कर रहा हो, है ना, और ये पब्लिक पॉलिसी के खिलाफ ना हो। कोई कस्टम अगर पब्लिक पॉलिसी के खिलाफ हो तो वो कस्टम कस्टम नहीं कहलाएगा, ठीक। और लास्ट बात, it must be in conformity with statute law. जो स्टैट्यूटरी लॉज हैं आपके, हिंदू लॉ, मुस्लिम लॉ, अब जैसे मुस्लिम में कोई ऐसा कस्टम नहीं हो सकता कि उनके जो मुस्लिम से रिलेटेड लॉ है उनको कॉन्ट्रडिक्ट करे, ऐसा कुछ नहीं होगा। वो in line of statutory laws ही होते हैं कस्टम। तो ये कुछ एसेंशियल भी थे जो आपको मेन एग्जामिनेशन में लिखने में काम आएगा। सो आई होप कि ये वीडियो आपको यूजफुल होंगी और इस वीडियो को आप एग्जामिनेशन हॉल तक जाते हुए भी देख सकते हैं, ट्रैवलिंग करते हुए भी देख सकते हैं, सो that आपको लास्ट मोमेंट पे क्वेश्चन आपको याद रहे। आज के इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। और अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you so much.